Hello friends, आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा मल्टीनेशनल कंपनी का Meaning. मल्टीनेशनल कंपनीज की शॉर्ट फॉर्म होती है MNCs और इसको ग्लोबल एंटरप्राइजेस भी कहा जाता है। मल्टीनेशनल कंपनीज वो कंपनीज हैं जिनकी एग्जिस्टेंस एक से ज़्यादा कंट्रीज़ में होती है। वो एक कंट्री में होम, जो, जो उनकी होम कंट्री है वहाँ पे रहती हैं और जहाँ जहाँ पे उनकी अलग अलग कंट्रीज़ में फ्रेंचाइजी खुली हुई हैं उन सबको कंट्रोल करती है। तो ऑर्डर्स कहाँ से आते हैं? बेसिकली होम कंट्री से आते हैं। तो अगर किसी को सिंपल वर्ड्स में, सिंपल इंग्लिश में समझाना है तो आप कह सकते हो any company और enterprises which operates in more than one country is known as multinational company. कोई भी ऐसी कंपनी जो एक से ज़्यादा कंट्री में काम करे उसे मल्टीनेशनल कंपनी कहा जाता है। Headquarters of multinational companies are located in one country and it carries business in other countries. वही वाली बात, हेडक्वार्टर्स एक कंट्री में होंगे और वही हेडक्वार्टर से सारे वर्ल्ड में जहाँ जहाँ उनकी फ्रेंचाइजी फैली हुई है वहाँ पे उनको कंट्रोल किया जाएगा। In the words of Neil H Jacoby, ये स्कॉलर हुए फेमस, वो क्या कहते हैं? A multinational corporation owns and manages business in two और मोर देन टू कंट्रीज। कोई भी बड़ी कंपनी या कोई भी बिजनेस एंटरप्राइजेस जो दो या दो से ज़्यादा कंपनियों, दो या दो से ज़्यादा कंट्रीज़ में फैली हुई है, जिनका बिजनेस दो या दो से ज़्यादा कंट्रीज़ में फैला हुआ है, उसे मल्टीनेशनल कंपनी कहा जाता है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं लेके आने वाला हूँ features oblique characteristics of multinational companies. Till then take care, have a nice day. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो please like, share and subscribe.